इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Bosentas 62.5 Tablet एक डॉक्टर के पर्चे की दवा है जिसका इस्तेमाल पल्मोनरी आर्टीरियल हाइपरटेंशन यानी कि हृदय से फेफड़ों की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिकाओं में हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए किया जाता है। यह आपके जीवन की गुणवत्ता, व्यायाम की क्षमता को सुधारने में मदद करता है और रोग की प्रगति में देरी करता है। Bosentas 62.5 Tablet को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जाना चाहिए। इससे अधिकतम लाभ पाने के लिए इस दवा का इस्तेमाल नियमित रूप से किया जाना चाहिए। Dose और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है यह इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर्देश मिले हों तब तक इस दवा को लें। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, पैरों और टखनों में सूजन और डायरिया यानी कि दस्त शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। अनीमिया यानी कि लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या में कमी और एबनॉर्मल लिवर फंक्शन जैसे कि मिचली, उल्टी, गहरे रंग का पेशाब, बुखार और गहरे रंग का पेशाब कुछ ऐसे गंभीर साइड इफ़ेक्ट हैं जिनके बारे में तुरंत डॉक्टर को बताया जाना चाहिए। अनीमिया और लिवर कार्यक्षमता जांच करने के लिए आपका डॉक्टर ब्लड टेस्ट के लिए आपकी जांच कर सकता है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपका लिवर खराब है तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। गर्भावस्था से बचने के लिए महिलाओं को भरोसेमंद गर्भनिरोधक दवाओं का इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है और इलाज रोकने के कम से कम एक महीने बाद भी जारी रखनी चाहिए। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।